Subscribe करें electrical Tidbits चैनल को और बेल आइकन दबाएँ लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। Namaskar dosto, मैं हरिप्रकाश electrical Tidbits पे आपका स्वागत करता हूँ। जैसा कि आप देख रहे हैं, corona virus एक वैश्विक महामारी का रूप ले लिया है। इसका सामना करने के लिए सभी देश लॉकडाउन और सोशल डिस्टेंसिंग का सहारा ले रहे हैं। इसमें आर्थिक रूप से सबसे ज़्यादा प्रभाव मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री और सर्विस सेक्टर पर पड़ रहा है, जिसका इम्पैक्ट बहुत लंबा होने वाला है। परंतु इसमें कुछ मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री और सर्विस सेक्टर का व्यापार बहुत ही बढ़ने वाला है। आगे का समय इन इंडस्ट्रीज और सर्विस सेक्टर के लिए बहुत ही गोल्डन अपॉर्चुनिटी होगी। तो आइए देखते हैं वो इंडस्ट्रीज कौन-कौन से हैं। फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री, पूरे विश्व में फार्मास्यूटिकल के मार्केट में इंडिया थर्ड पोजीशन पर है। यह पूरी दुनिया का 50% अलग-अलग प्रकार के वैक्सीन का डिमांड पूरा करता है। घरेलू और वैश्विक डिमांड बढ़ जाने से यह इंडस्ट्री बहुत ही धूम से चलने वाली है और इसके मार्केट का ग्राफ बहुत ही बढ़ने वाला है। फार्मास्यूटिकल मशीनरी और मेडिकल इक्विपमेंट, मेडिसिन तथा वैक्सीन का डिमांड इंडिया और पूरे विश्व में बढ़ने से भविष्य में नई मशीनरी की काफ़ी डिमांड बढ़ेगी तथा साथ में medical equipment, pharma machinery, portable ventilator, pathology laboratory, ICU setup, PPE kit, sanitizer, hand gloves, mask, infrared thermal screening, infrared thermography तथा मेडिकल रिलेटेड टूल्स का डिमांड बहुत ही बढ़ने वाला है। हेल्थ इंडस्ट्री, हेल्थ इंडस्ट्री में इम्यून सिस्टम बढ़ाने पर बहुत ही ध्यान दिया जाने वाला है, जिसके अंतर्गत exercise tools, yoga, pranayama, gym, meditation, body weight management का व्यापार बहुत ही धूम से चलने वाला है। भारत का आयुष मंत्रालय भी इम्यून सिस्टम बढ़ाने के लिए गाइडलाइन जारी किया है। ऑनलाइन इंटरटेन इंडस्ट्री, आप सब Netflix, Amazon Prime, YouTube, Voot, Disney Hotstar से तो वाकिफ ही होंगे। आगे चलकर इससे रिलेटेड और एप्लीकेशन देखने को मिलेगी। साथ में वीडियो गेम, ऐप्स तथा टेलीविज़न चैनलों के प्रोग्राम का business बहुत ही बढ़ने वाला है। डिजिटल मार्केटिंग या ऑनलाइन शॉपिंग इंडस्ट्री, जिस प्रकार जीरो कंटेक्ट डिलीवरी के कंसेप्ट के साथ कई ऑनलाइन स्टोर एवं शॉप डोर स्टेप डिलीवरी कर रही हैं, इसी प्रकार अमेजॉन, फ्लिपकार्ट, अलीबाबा, ईबे जैसी कंपनियों के मार्केट बहुत ही बढ़ने वाले हैं।
मार्केट में ज़्यादा डिमांड होने वाला है, इसका ध्यान रखते हुए अमेजन ने कुछ दिन पहले वर्ल्ड वाइज 75,000 नए एम्प्लॉय को हायर किया है। डिजिटल एंटरप्रेन्योर। डिजिटल एंटरप्रेन्योर में online blog, YouTube channel, Quora, social media, e commerce, online business, IoT, automation system, robotic system तथा साथ में इससे रिलेटेड इक्विपमेंट जैसे wifi, laptop, charger, computer, cell phone इत्यादि का व्यापार बढ़ने वाला है। ऑनलाइन एजुकेशन। इस साल के बजट में फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन जी ने डिग्री लेवल पर full fledge online education programme के बारे में बात की थी, जिससे यह अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि एजुकेशन क्षेत्र में डिजिटाइजेशन काफ़ी गति पकड़ने वाली है, जहां घर बैठे ऑनलाइन माध्यम से अब डिग्री भी ले सकेंगे। E learning, learn at home, online coaching, online trading, online consulting और ऑनलाइन मोटिवेटर का business फ्यूचर में बहुत बढ़ने वाला है। डिलीवरी एंड लॉजिस्टिक सर्विस। इस business में logistic transport, courier service, parcel service तथा मटेरियल हैंडलिंग का व्यापार बढ़ने वाला है। इसके साथ साथ फूड डिलीवरी जैसे जोमेटो, स्विगी तथा उबर ईट्स का व्यापार काफ़ी बढ़ सकता है। फूड डिलीवरी के लिए इंडिया में सबका business बढ़ने वाला है। सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री। सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री का business बहुत ही बढ़ने वाला है। इसमें application, online branding, website, accounting, e commerce, automation, robotic system तथा जीरो मैन वेयर हाउस जैसे सॉफ्टवेयर बनाने और उसका व्यापार करने के लिए यह गोल्डन पीरियड है। Packed food industry. Packed food की काफ़ी डिमांड बढ़ने वाली है। लोग ये चाहेंगे कि फूड किसी प्रकार का हो, हम उसे काफ़ी दिन तक स्टोर कर रख सकें। कुछ पैक्ड फूड में इसेंशियल न्यूट्रिएंट्स ऐड करके उसकी न्यूट्रिशन वैल्यू बढ़ाई जाती है। इस प्रकार के फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री का business बढ़ने वाला है। Video conferencing and tracking device application, Zoom, Skype, Webex जैसे सॉफ्टवेयर आज मार्केट में धूम मचा रहे हैं। उनकी लोकप्रियता दिन प्रतिदिन बढ़ती ही जा रही है। आगे चलकर इफिशियंट और रियल टाइम डाटा एप्लीकेशन की तेजी होगी, क्योंकि यह एजुकेशन के क्षेत्र में भी उतना ही उपयोगी होगा। Drone camera, video conferencing system इत्यादि की डिमांड बहुत बढ़ गई है।
इसका मटेरियल और इससे रिलेटेड डिवाइस का व्यापार बहुत बढ़ने वाला है। Biotechnology research centre. Biotechnology research centre में हर प्रकार के वायरस पर रिसर्च होते हैं, चाहे वो जीका वायरस हो, corona virus हो या हंता वायरस हो, यहाँ सभी प्रकार के जैविक रिसर्च होते रहते हैं। मेडिकल फील्ड में नैनो रोबोट और नैनो मेडिकल टेक्नोलॉजी की भारी डिमांड है। दुनिया में 300 रिसर्च लेबोरेटरी सिर्फ corona virus के वैक्सीन बनाने पर कार्य कर रही हैं। आईसीएमआर यानी Indian Council of Medical Research virus research centre को वैक्सीन बनाने के लिए सहयोग भी दे रही हैं। अगर आप जैविक रिसर्च, खासकर वायरस और इसके वैक्सीन पर काम कर सकते हैं तो ये आपके लिए सबसे सुनहरा अवसर होगा।